Hello everybody, welcome back to Quant Study. I am Mujasim Akhtar. So आप लोगों को पता है कि मैंने already article, synonyms, antonyms, determiner, spellings complete करवा दिया। प्रीपोजिशन का पार्ट वन भी आ, हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। Article, synonyms, antonyms, determiner, spellings already हम पढ़ चुके हैं। और प्रीपोजिशंस का प्रीपोजिशंस का पार्ट वन जो है वो हमने कंप्लीट कर दिया है। आज हम लेक्चर टू करेंगे प्रपोजिशंस का। अगर आपने ये बाकी सारे जो लेक्चर्स किए हुए हैं हमने, मतलब इस यूट्यूब चैनल पे बनाए हुए हैं, अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। इंग्लिश वाली प्लेलिस्ट मिलेगी आपको JKSSB class four में, वहाँ से आप जो है देख सकते हैं। ठीक है, तो आज हमने प्रीपोजिशंस का पार्ट टू पढ़ना है। अच्छा, उससे पहले आपको कुछ क्वेश्चंस, आपको एज ऑलवेज क्वेश्चंस करने होते हैं सॉल्व कुछ। तो यहाँ पर एक गलती हुई है मुझसे, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क, यहाँ पे भी क्वेश्चन मार्क और यहाँ पे भी question mark. Can you make a sentence on into? क्या आप इनटू पे कोई सेंटेंस बना सकते हैं? अगर बना सकते हैं तो कमेंट कीजिए। क्या आप अबाउ पे कोई सेंटेंस बना सकते हैं? अगर बना सकते हैं तो कमेंट कीजिए। अंडर पे कोई सेंटेंस बना सकते हैं? ये जो तीनों हैं आपने इन पे अगर सेंटेंस बना सकते हैं तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं, ठीक है। ओके, सो आज हमने प्रीपोजिशंस ऑफ डायरेक्शन पढ़ना है। तो प्रीपोजिशन प्रीपोजिशंस ऑफ डायरेक्शंस क्या होता है? मतलब आ, आ, मतलब किसी भी डायरेक्शन की तरफ या किसी की किसी भी डायरेक्शन से, उसको हम प्रीपोजिशन ऑफ डायरेक्शंस कहते हैं, ठीक है। और मूवमेंट्स भी उसी मतलब उसी एक फॉर्म में आता है, ठीक है। तो आज हमने प्रीपोजिशंस ऑफ डायरेक्शंस पढ़ना है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। अक्रॉस हमारे पास पहला प्रीपोजिशन है। इसका एक्सप्लेनेशन क्या दिया है इन्होंने? ऑन, एट, टू और फ्रॉम द अदर साइड, या तो किसी साइड पे या उसकी तरफ या उसकी तरफ से वापस के लिए, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल्स में इन्होंने बताया है अक्रॉस द स्ट्रीट या lines across the paper. Second क्या है हमारे पास? थ्रू, थ्रू, ठीक है। थ्रू फ्रॉम द एंड और साइड टू अनदर, ठीक है, किसी के एंड से या किसी के साइड से, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे एग्जांपल्स में देख सकते हैं, थ्रू द टनल या अ टूर थ्रू फ्रांस, ठीक है।
और सेकंड इस थर्ड जो है यहाँ पे क्या है, in a direction toward a person और थिंग, किसी भी आ, मतलब डायरेक्शन में वो पर्सन हो सकता है या थिंग हो सकता है, ठीक है। देख सकते हैं आप यहाँ पे go to bed, go to bed, ठीक है। मूव ऑन टू मतलब किसी भी तरफ चल मतलब चलना, ठीक है। फेस टू फेस, यहाँ पे क्या आ रहा है, टूवर्ड्स फेस, ठीक है। Face is towards the face, मतलब समझ रहे हैं। उसी तरह से इसी का जो दूसरा स्टेट है वो क्या है, टू का ही जो मतलब दूसरा है वो क्या है, टूवर्ड अ गिवन स्टेट, मतलब किसी भी कोई भी स्टेट, मतलब मैं हाँ आप किसी भी स्टेट में हैं तो उसकी तरफ, ठीक है। जैसे कि हेल्थ क्या है हमारे पास, स्टेट, कोई भी एक कंडीशन, ठीक है। हेल्थ क्या है, स्टेट को आप दूसरे नाम से अगर बुलाना चाहें, दूसरे वर्ड से अगर आप बुलाना चाहें तो आप कंडीशन भी बुला सकते हैं। तो बैक टू हेल्थ, हेल्थ वाली कंडीशन में वापस, ठीक है। ऑल द वे टू या फिर टू डाई फॉर समथिंग, ठीक है। ये इसकी एग्जांपल्स थी, ओके। उसके बाद इनटू क्या होता है, किसी भी आ, मतलब किसी के अंदर कोई भी मूवमेंट, मतलब चले जाना। जैसे कि हम बोल सकते हैं I fell into the kitchen, sorry I fell into the river, या यहाँ पर इन एग्जांपल थी वेंट इनटू द किचन, मतलब किचन की अंदर की तरफ गया, ठीक है। ये मूवमेंट हुआ यहाँ पे, ठीक है। क्रैश्ड इनटू अ ट्री, ठीक है, ट्री के मतलब ट्री के इनटू में क्रैश, ठीक है। ब्रेकिंग इनटू पीसेस, पीसेस में ब्रेक हो जाना, ठीक है। गो इनटू Banking मतलब Banking में चले जाना। ये क्या है एक्चुअली, ये जो गो इनटू Banking और ब्रेकिंग इनटू पीसेस, ये आगे कंडीशन की या मतलब स्टेट या कंडीशन या फॉर्म में, ठीक है। पीसेस क्या है, ये एक फॉर्म है बड़े, अगर एक मान लो पत्थर है बड़ा, उसको हम पीसेस में ब्रेक करते हैं तो वो उसकी दूसरी फॉर्म हो गई ना, तो मतलब ये फॉर्म की एग्जांपल है। गो इनटू Banking मतलब Banking एक स्टेट बन गई अब, मतलब Banking की कंडीशन में चले जाना। आप ये स्टेट वो वाली स्टेट मतलब जो जैसे जे एंड के है, जे एंड के थी बेसिकली, या फिर जैसे झारखंड वगैरह ये सब है, वो वाली स्टेट की बात नहीं कर रहा हूँ, I am talking about the condition वाली स्टेट। अच्छा, उसके बाद देख सकते हैं आप यहाँ पे out of, out of means from the inside to the outside, मतलब अंदर से बाहर की तरफ। Drag myself out of bed मतलब बेड से बाहर की तरफ खींचो, ठीक है।
आउट ऑफ नोवेयर। इसी की जो दूसरी है वो no longer in the condition, मतलब उस स्टेट में अब नहीं रहा, उस कंडीशन में या फिर उस फॉर्म में अब नहीं रहा। For example out of town, town से बाहर, ठीक है। टाउन क्या है यहाँ पे, मतलब टाउन तो यहाँ पर एक कंडीशन बन गई ना कि उस टाउन में नहीं रहा अब, ठीक है। आउट ऑफ ऑर्डर, ऑर्डर के बाहर, ऑर्डर भी क्या रहा अब, ये एक स्टेट थी उसके बाहर, ठीक है। आउट ऑफ फैशन, फैशन के बाहर, ठीक है। उसके बाद ऑन टू, टॉप की तरफ चले जाना, देख सकते हैं jumped on to the table, into the table नहीं, ऑन टू द टेबल है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि टॉप की तरफ, ठीक है। Towards, movement in the direction of, किसी भी डायरेक्शन की तरफ मूवमेंट जो है उसको हम टुवर्ड, वहाँ पर हम टुवर्ड्स यूज़ करते हैं, जैसे कि टुवर्ड्स द हाउस, हाउस की तरफ, ठीक है, हाउस की तरफ हम टुवर्ड्स बोलते हैं, ठीक है। टुवर्ड द फ्यूचर मतलब फ्यूचर की तरफ, टुवर्ड्स पीस, पीस की तरफ। उसी तरह से फ्रॉम, स्टार्टिंग पॉइंट से, या फिर मूवमेंट अवे फ्रॉम, किसी भी स्टेट से मतलब दूर, ठीक है, किसी भी स्टेट से दूर। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं walked home from the station, station से घर की तरफ। Travelled from N Y to L A, travelled from N Y to L A, from कहाँ से एन वाई, कहाँ तक एल ए, ठीक है। फ्रॉम, देखिए दूसरा क्या है, ये एक सोर्स है या कोई भी कॉज, इसको आप मान सकते हैं, जैसे कि a note from the teacher, किसी की तरफ मतलब टीचर की तरफ से नोट्स, ठीक है, या फिर note no right from wrong, मतलब सही को गलत से जाने, ठीक है। देखिए तो ये ये था मतलब प्रीपोजिशंस ऑफ डायरेक्शंस या मूवमेंट्स। इसके बाद अभी हम कुछ इम्पॉर्टेंट जो दूसरे prepositions exam point of view से इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं, अभी हम वो करेंगे। देखिए यहाँ पर हैं अदर प्रीपोजिशंस। देखिए ऑफ है यहाँ पे, इसका मीनिंग क्या होता है? किसी चीज़ से ओरिजिनेट होना या फिर किसी का बना हुआ होना या किसी चीज़ के साथ एसोसिएट होना या किसी भी चीज़ से बिलोंग करना। तो इसकी एग्जांपल्स में आप देख सकते हैं man of the earth, a cup a cup of coffee, the hand of God, that friend of yours. Man of north को आप uh, अगर देखें तो आप इसका मीनिंग क्या बता सकते हैं? अर्थ नहीं है ये, नॉर्थ है, सॉरी। नॉर्थ का इंसान मीन्स यहाँ पर ही इज़ मतलब belonging from north, right. A cup of coffee मतलब कॉफ़ी जो है वो किससे मतलब यहाँ पे एसोसिएटेड है, ठीक है, कप कप ऑफ कॉफ़ी से, the the hand of God. उसी तरह से दैट फ्रेंड ऑफ योर्स, ठीक है। बाय, बाय हम या तो किसी के नाम के साथ या फिर थ्रू द एजेंसी और एक्शन ऑफ। फॉर एग्जांपल यहाँ पे a book by Mark Mark Twain, Mark Twain ने एक बुक लिखी हुई है, ठीक है, या फिर बाय माई सेल्फ, मुझसे, ठीक है, या played by the rules, killed by the bullet. उसी तरह से one by one they left, by car, by bus, ठीक है, बहुत सारी एग्जांपल्स हैं इसकी। उसके बाद अबाउट, एस्टिमेशन ऑफ क्वांटिटी के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। ऑन द सब्जेक्ट ऑफ, किसी भी मतलब सब्जेक्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं, या फिर रेडी टू डू समथिंग, ठीक है। कुछ अभी मैं बता सकता हूँ आपको, अभी मैं बता दूंगा आपको। देखिए यहाँ पे अबाउट टेन पीपल, मतलब क्वांटिटी यहाँ पर बताई बताई जा रही है, मगर एस्टिमेटेड क्वांटिटी बताई जा रही है, पूरी नहीं। अबाउट टू मील्स या माइल्स, ठीक है, दो मील्स, अब एग्जैक्ट नहीं, अबाउट मीन्स एस्टिमेटेड, ठीक है। A book about English, English के बारे में कोई बुक, ठीक है। उसी तरह the chorus is about to sing, मतलब वो रेडी है सिंग, मतलब सिंगिंग के लिए, है ना। उसी तरह से फॉर, ये क्या इंडिकेट करता है? ये करता है इंडिकेट कोई ऑब्जेक्ट या एम या पर्पस। देखिए happy for you, eager for fame, for one thing या फॉर हेवंस सेक। देखिए ये फॉर जो है हमने कुछ प्रीपोजिशन ऑफ time में हमने फॉर को कैसे पढ़ा था, तो आपको ये भी ध्यान रखना है सेंटेंस किस हिसाब से, उसी तरह से आपको आंसर करना है। वैसे हम प्रैक्टिस भी करने वाले हैं नेक्स्ट पार्ट में इसकी, तो आपको ध्यान रखना है ये चीज़, ठीक है।
उसके बाद विद, विद का मीनिंग होता है इन द प्रेजेंस ऑफ। देखिए जैसे कि with a friend, with cheese, with confidence, with a lot of, with will be filled with you shortly, या फ्रॉम रशिया विद लव। तो यही थे कुछ हमारे अदर प्रिपोजिशंस जो हमने पढ़ने थे। तो I wish you all the best for your preparation. Thank you so much for watching this video. I'll see you in the next video. Thank you.